अस्सलाम वालेकुम and welcome to cook with Sadia Rind. आज हम बनाने जा रहे हैं KACHI BIRYANI। तो उसके लिए सबसे पहले मैंने प्याज और जो जिंजर गार्लिक है उनको अलग से कर दिया सेट। इनको मैंने पेस्ट बना लिया और प्याज को चॉप कर दिया। तो यहाँ पे मैं ढाई किलो चिकन ले रही हूँ और उसमें वन कप जो है वो मैं योगर्ट डाली। इसमें टोमेटोज़ वगैरह नहीं डालेंगे। वन टेबल स्पून मैंने लिया है धनिया पाउडर, वन टेबल स्पून मैंने लिया है ज़ीरा पाउडर, फिर वन टेबल स्पून लेना है गरम मसाला और टू टेबल स्पून जिंजर गार्लिक की पेस्ट, वन टेबल स्पून नमक और यहाँ पे जो जावित्री और जायफल मैंने इसमें डाला और फिर इन सबको हमें अच्छे से मिक्स करना है, ठीक है, इतने से। और थोड़े हल्दी भी डालनी है हाफ़ टेबल स्पून। और यहाँ पे दो बड़ी इलायची, दो छोटी इलायची, फिर दो स्टार्स वाला गरम मसाला, चार लौंग और इसमें फिर जो हमने प्याज को फ्राई कर दिया था, मैंने सारे प्याज जितने भी काटे थे सबको फ्राई करके रख दिया। तो उनमें से मैंने हाफ़ प्याज जो है इसमें डाला, हाफ़ में बाद में यूज़ करूँगी, ठीक है। और मैंने इसमें कुछ तेल डाल दिया और इसको अच्छे से मिक्स करके तीन चार घंटे के लिए रख देना है मैरिनेट के लिए। आप लोग चाहो तो इसको मटन में बना सकते हो। ज़्यादातर KACHI BIRYANI मटन की होती है, लेकिन मटन हमने बहुत खाया है रिसेंटली, तो इसलिए मैंने चिकन में बना ली। और अभी मैं इसमें बांग्लादेशी जो चीनी गुरा राइस है वो मैं यूज़ करने वाली हूँ आज, क्योंकि बांग्लादेशी डिश है तो मैं फुल ऑन मतलब जो है एग्जैक्टली वैसे ही ट्राई कर रही हूँ बनाना। और यहाँ पे मैंने जो चावल है वो एक किलो का पैकेट था, उसमें मैंने वन टेबल स्पून जीरा और वन टेबल स्पून नमक डाल के बॉयल करने के लिए रख दिया है। जब तक चावल बॉयल हो हम बाकी का प्रोसेस कर लेते हैं, ठीक है, क्योंकि गरम गरम चावल ही डालना है। तो मैरिनेट होने के मतलब जब तक हमारा चिकन मैरिनेट हो रहा है और उसके बाद क्या करना है, चिकन को पकाना नहीं है। ऐसे जिस बर्तन में आप बिरयानी बनाना चाहते हो उस बर्तन में क्या करना है, थोड़ा सा ऑयल लगा देना है। ऑयलिंग के बाद जो आपका चिकन है, कच्चा कच्चा चिकन या कच्चा कच्चा मटन, वो आपको ऐसे डाल देना है पूरा एक साथ और फिर ऐसे अच्छे से सेट कर देना है, क्योंकि ये हमारी जो बिरयानी है वो दम पे पकेगी और इसको हम आटा वाटा लगा के भी बंद कर देंगे। तो आप देखना आगे का प्रोसेस क्या होता है। और जो मैंने आपको बोला था ना, हाफ़ प्याज मैंने रखी, बाद में यूज़ करूँगी, उन उस हाफ़ में से भी हाफ़ मैंने अभी ऐसे डाली है थोड़ी। और उसके बाद चिलीज़ जो है वो मैंने डाल दिए। रेड चिलीज़ मैंने इस रेसिपी में यूज़ नहीं किए, लेकिन आप लोग ज़रूर यूज़ करना अगर आप लोग स्पाइसी खाते हो। मैं स्पाइसी नहीं खाती, यहाँ पे कोई स्पाइसी नहीं खाता घर पे, इसलिए मैंने रेड चिलीज़ नहीं डाली, लेकिन आप लोग ज़रूर डाल देना, ठीक है। और मैरिनेट के टाइम। और फिर जो चावल वगैरह है वो सारे ऐसे अच्छे से सेट कर देने हैं और गरम-गरम चावल ही डालने हैं, क्योंकि ठंडे चावल डालोगे तो फिर नहीं चलेगा काम। तो गरम-गरम चावल ही डाल के और अब सारे दम का जो भी प्रोसेस है वो कंप्लीट करके जल्दी से हमें इसे ढक्कन लगा के रख देना है चूल्हे पे। तो जल्दी जल्दी करना पड़ेगा। फिर मैंने इसमें ये रेड कलर जो है, ऑरेंज कलर है बेसिकली ये, वो मैंने थोड़ा सा डाल दिया क्योंकि बिरयानी में ऐसे कलर होते हैं ना। और फिर धनिया और पुदीना जो है वो चॉप करके फ्रेश फ्रेश इसके ऊपर अलग रख दिया। और ये हमारी लास्ट में जो प्याज बची है फ्राइड, ये हमने इस वक्त यूज़ की, ठीक है, टॉपिंग पे, ताकि दम में ना इसका भी फ्लेवर आए, ऊपर से राइस पे फ्लेवर आए, फिर अंदर जो हमने प्याज डाली है वो अंदर चिकन में फ्लेवर आएगा। और अभी इसमें हम ना रोज़ वाटर जो है वो ऐड करेंगे वन टीस्पून, ठीक है, और उसमें वन टीस्पून हम केवड़ा वाटर भी यूज़ करेंगे, ठीक है, क्योंकि इन सब की ना अच्छे से एक मतलब खुशबू आती है चावलों में और बिरयानी में ये चीज़ें यूज़ की जाती हैं। तो मैंने कोशिश की है कि पूरी अच्छे से आपको रेसिपी शेयर करूँ ताकि आप लोग बांग्लादेशी डिशेस भी ट्राई करो। तो ये वाली चीज़ ज़रूर ट्राई करना। नेक्स्ट टाइम मैं कोशिश करूँगी मटन में बनाऊँ, लेकिन इस बार मैंने चिकन में बनाई है। और अभी हम क्या करेंगे, इसको ये मैंने आटा गूंद के रख दिया था, इसमें मैंने आटे में ऑयल नहीं डाला था क्योंकि ऑयल डालती तो फिर आटा ऐसे चिपकता नहीं सही से। तो मैंने ना इसमें फिर इसे लंबे लंबे सांप की तरह बना के और साइडों में चिपका दिए ताकि कोई भी धुआं जो है बाहर ना निकले। अभी मैं 10 मिनट तक हाफ़ मीडियम गैस में पकाऊंगी आग में, और 10 मिनट के बाद मैंने एक साइड पे ये वाला तवा जो है वो गरम कर दिया है और 10 मिनट के बाद बहुत ही लो आंच में पकाना है हमें एक घंटे के लिए, और तवा रख देना है ताकि आपकी जो बिरयानी है उसमें नीचे लग ना जाए, चिपक ना जाए बर्तन में। तो एक घंटे के बाद ये हमारी बिरयानी हो गई और ये आटा बहुत ही गर्म था यार, निकल ही नहीं रहा था, तो आराम आराम से करके इसको निकालना है। मैंने फिर बाद में छुरी लगा लगा के निकाल दिया और अभी ये माशाल्लाह से हमारी बिरयानी जो है रेडी हो गई। खुशबू भी बहुत अच्छी आ रही थी। बहुत ही डिफरेंट सा प्रोसेस है, लेकिन आप लोग ज़रूर ट्राई करना, देखना आपकी बिरयानी कैसी बनती है। मेरी तो बहुत टेस्टी बनी थी। और अभी इसमें मैंने दो टीस्पून डाल दिया असली घी और उसके बाद इसको हमें मिक्स करना है। अभी आप लोग देखो चावल पूरे अलग अलग हैं, ये बांग्लादेशी चावल है छोटे छोटे, अगर आप लोगों की कंट्री में मिले तो आप लोग ज़रूर ख़रीद के इसी चावलों से ट्राई करना, क्योंकि इन चावलों में एक अलग सी ही खुशबू होती है और अलग सा ही टेस्ट होता है। और फिर इसको बस अच्छे से मिक्स कर देना है, जैसे हम कोई भी बिरयानी मिक्स करते हैं आराम आराम से। और ये हमारी बिरयानी जो है वो रेडी हो गई माशाल्लाह से। टेस्ट भी इसका डिफरेंट था और ज़्यादा मेहनत नहीं करनी पड़ी, चिकन वगैरह मीट वगैरह अलग से पकाना नहीं पड़ा, तो ये बात अच्छी थी। बाकी ज़रूर ट्राई करना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना। See you in my next video. खुदा हाफिज़, बाय बाय।